बेहद इंपॉर्टेंट वीडियो में हम यूपीएससी के साइंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखेंगे। विद प्रूफ मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे यूपीएससी ने एनसीईआरटी बुक से काफ़ी सारे क्वेश्चंस फ्रेम किए हैं। एनसीईआरटी के वो कौन से 18 चैप्टर्स हैं जहां से आप मेटा नॉलेज क्रिएट करके डायरेक्ट या इनडायरेक्ट सवाल सॉल्व कर सकते हैं। साइंस का वेटेज अगर आप देखें तो 12 टू 17 क्वेश्चंस नॉर्मली रहता है, जिसमें करंट अफेयर के साथ साथ स्टेटिक साइंस भी पूछे जाते हैं। My name is अंकित, मैं आपको अपना knowledge research of UPSC previous year share करूंगा। Let's study. ये क्वेश्चन Civil Services 2021 में पूछा गया है, तो रिसेंट का क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे आपसे क्या पूछा जा रहा है, in case of which one of the following biogeochemical cycles the weathering of rocks is the main source of release of nutrient to enter the cycle. तो असल में ये न्यूट्रिएंट साइकिल के ऊपर क्वेश्चन है। तो ये जो बायोजियोकेमिकल साइकिल है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पास्ट ईयर में भी काफ़ी सारे सवाल यहाँ से पूछे गए हैं, खास करके वाटर साइकिल और कार्बन साइकिल और सबसे इंपॉर्टेंट नाइट्रोजन साइकिल, इनसे कई सारे क्वेश्चन आए हैं। तो देखिए वेदरिंग ऑफ रॉक्स जो है ये मेन सोर्स है। तो न्यूट्रिएंट जब रिलीज हो रहे हैं तो रॉक्स की वेदरिंग मेन सोर्स यहाँ पे है। क्या ये कार्बन साइकिल है, नाइट्रोजन साइकिल है, फॉस्फोरस साइकिल है या फिर सल्फर साइकिल है? दोस्तों ये क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी एनसीईआरटी का चैप्टर 14 इकोसिस्टम है। अगर इसी चैप्टर के आप पेज 254 में देखें तो इनमें न्यूट्रिएंट साइक्लिंग के कॉन्सेप्ट को काफ़ी डिटेल में समझाया गया है। तो ये चैप्टर अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए कार्बन साइकिल के बारे में भी बताया गया है। इसके बाद अगर बात करें फॉस्फोरस साइकिल की, तो फॉस्फोरस हमें पता है बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन्स, न्यूक्लिक एसिड, इनमें काफ़ी प्रमुख घटक है, एक मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट है। और बहुत सारे एनिमल्स को भी इनफैक्ट फॉस्फोरस की, अ, काफ़ी ज़्यादा नीड होती है because of cells, bones and teeth. अगर नेचुरल रिजर्वॉयर की बात करें फॉस्फोरस की, तो ये रॉक्स हैं। क्यों? क्योंकि रॉक्स में फॉस्फोरस फॉस्फेट्स के रूप में होते हैं। तो जब रॉक की वेदरिंग होती है, यानी जब बारिश आती है या कोई अन्य एक्सटर्नल एजेंट के कारण जब रॉक्स माइन्यूट पार्टिकल्स में टूट जाते हैं, तो ये जो रॉक्स के अंदर में मौजूद फॉस्फेट्स होते हैं ये सॉइल सॉल्यूशन में घुल जाते हैं। इसके बाद पेड़ की जड़ों के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं। और इसके बाद अगेन आप समझ सकते हैं ऑब्वियसली हार्बीवोरस और बाकी एनिमल्स, अ, बाकी एनिमल्स जो है इन प्लांट्स को अपने भोजन के रूप में लेंगे। इसके बाद इस तरीके से ये फॉस्फोरस साइकिल चलेगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? Option C, phosphorus cycle. Direct NCERT से आप कह सकते हैं ये क्वेश्चन सॉल्वेबल था और इस तरीके के क्वेश्चन बिल्कुल भी गलत नहीं होने चाहिए, ये आसान सवाल होते हैं। एनसीईआरटी के कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर जो अभी हम लोग देखने वाले हैं उन्हें आप जरूर कवर करें, ऐसे क्वेश्चन बहुत आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों now next question देखिए, ये अगेन बायोलॉजी से है और Civil Services 2020 का क्वेश्चन है। प्लांट सेल और एनिमल सेल के बीच में जनरल डिफरेंस आपसे पूछा जा रहा है, यानी सामान्य रूप से कौन से अंतर देखने को मिलते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे प्लांट सेल और एनिमल सेल की, तो पहला जो स्टेटमेंट है वो ये है कि प्लांट सेल में सेल्यूलोज सेल वॉल होते हैं, जबकि जो एनिमल सेल है इनमें सेल वॉल नहीं होते।
दूसरा जो स्टेटमेंट है वो ये है कि प्लांट सेल में प्लाज्मा मेम्ब्रेन नहीं होता है, जबकि एनिमल सेल में होता है। तीसरा स्टेटमेंट ये है कि जो मैच्योर प्लांट सेल होते हैं इनमें वन लार्ज वैक्यूल देखने को मिलता है, जबकि जो एनिमल सेल हैं इनमें छोटे वैक्यूल्स यानी स्मॉल वैक्यूल्स देखने को मिलते हैं। बताना है आपको कि कौन-कौन से करेक्ट आंसर है यहाँ पे, करेक्ट स्टेटमेंट है। One and two, two and three, one and three या फिर वन टू एंड थ्री। दोस्तों ये क्लास एट्थ NCERT का चैप्टर एट है। चैप्टर का नाम है सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। तो सेल के बारे में बेसिक बताया गया है, सेल की डिस्कवरी किस तरीके से हुई, सेल एक बेसिक स्ट्रक्चरल यूनिट है। इसके बाद एग्जाम्पल से समझाया गया है और इसके बाद शेप के बारे में बात की गई है और यहाँ पे आप देख सकते हैं सेल वॉल के बारे में बताया गया है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि सेल को शेप कौन देता है, कौन सा भाग। तो जो सेल के कंपोनेंट होते हैं ये एक मेम्ब्रेन में बंद होते हैं और ये जो मेम्ब्रेन है यानी जो झिल्ली है यही शेप प्रदान करती है प्लांट और एनिमल सेल को। इनफैक्ट अगर आप देखें तो जो सेल वॉल है ये एडिशनल कवरिंग होती है सेल मेम्ब्रेन के ऊपर। तो पहले एक पतली झिल्ली होती है, इसके ऊपर सेल वॉल होती है, लेकिन हम बात कर रहे हैं प्लांट सेल की, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। सबसे ज़रूरी बात आपको ये यहाँ पे ध्यान रखनी है कि एनिमल सेल में केवल मेम्ब्रेन होता है, सेल वॉल नहीं होती। बहुत ही बेसिक डिफरेंस है, ध्यान रखिएगा। एनिमल सेल की अगर हम बात करें तो केवल झिल्ली होती है यहाँ पे, सेल वॉल नहीं होती, जबकि प्लांट सेल में ए, अ, मेम्ब्रेन भी होती है यानी झिल्ली भी होती है, उसके ऊपर में एक आवरण भी होता है, वॉल भी होता है। और ये आप देख सकते हैं, इनफैक्ट आपको पता भी होगा NCERT के बॉक्सेस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ पे एडिशनली देखिए बताया गया है कि I want to know why plant cell need cell wall, यानी सेल वॉल की ज़रूरत प्लांट सेल को क्यों पड़ती है और एनिमल सेल को क्यों नहीं। तो यही बताया गया यहाँ पे कि जो एडिशनल लेयर है यह सेल मेम्ब्रेन को प्लांट के लिए, आ, प्लांट्स में सेल मेम्ब्रेन के लिए प्रोटेक्शन के लिए होता है। तो यहाँ से ये बात काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाती है। इनफैक्ट आप देखें तो क्लास एलेवेंथ बायोलॉजी में भी चैप्टर एट के अंदर सेल के बारे में काफ़ी डिटेल से डिस्कस किया गया है, सेल मेम्ब्रेन की क्या उपयोगिता है, अ, इसके अलावा सेल वॉल, अ, की क्या यूजेज हैं, क्या उपयोगिता है और प्लांट सेल में होते हैं या नहीं, ये सारी बातें काफ़ी डिटेल में यहाँ पे बताई गई हैं। नाउ देखते हैं इस क्वेश्चन को। तो अगर पहला स्टेटमेंट हम देखें, plant cell have cellulose cell wall while animal cell do not, तो ये बिल्कुल सही बात है। अभी हमने देखा प्लांट सेल में सेल वॉल होते हैं, जबकि जो एनिमल सेल है इनमें सेल वॉल नहीं देखने को मिलते। तो ये बहुत ही जनरल स्टेटमेंट है और अभी हमने कवर भी किया। और एट्थ क्लास की NCERT के अंदर हमने देखा था कि जो प्लांट सेल है do not have plasma membrane कहा जा रहा है, जबकि एनिमल सेल which do, यानी एनिमल सेल में प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है और प्लांट सेल में नहीं होता है। तो ये बात तो बिल्कुल गलत है ना। अभी हमने यहाँ पे साफ-साफ कवर किया है कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये दोनों में ही देखने को मिलते हैं, राइट, प्लांट, अ, सेल में भी, इनफैक्ट एनिमल सेल में भी, और इसके रीज़न को भी हमने समझा था। और ये बात आपको ध्यान रखनी है, जैसे बॉक्सेस में भी हमने कवर किया एट्थ क्लास की NCERT के बॉक्स में, कि प्लांट सेल को एडिशनल प्रोटेक्शन यानी सेल वॉल की ज़रूरत क्यों पड़ती है, तो उसका रीज़न हमने देखा because plant cell को प्रोटेक्शन की नीड होती है। तो इस तरीके से और सेकंड गलत है। तो केवल अगर आपको ये पता है कि प्लांट सेल में भी, अ, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है तो आप टू को यहाँ से जब एलिमिनेट करेंगे तो काफ़ी आसानी से आंसर आपका निकल करके आ जाएगा one and three only. So ये बेसिक साइंसेज बिल्कुल एट्थ क्लास की एनसीईआरटी से भी आप कवर कर सकते हैं और काफ़ी आसानी से ऐसे क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों ना इस क्वेश्चन को देखिए, ये Civil Services 2021 का है और आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन डेट्रीवोर्स हैं और स्टेटमेंट है यहाँ पे आपके पास अर्थवॉर्म्स, जेलीफिश, मिलीपीड्स, सी हॉर्सेज या वुड लाइस। तो ये देखने में बड़ा भयंकर सा टफ सवाल लग रहा है, बट देखिए एनसीईआरटी से हम कैसे सॉल्व करते हैं। सो ये क्लास ट्वेल्थ एनसीईआरटी बायोलॉजी का चैप्टर 14 है इकोसिस्टम। इसी से अभी हमने, अ, फॉस्फोरस साइकिल वाले क्वेश्चन को सॉल्व किया था। अगर इसी चैप्टर की शुरुआत में आप देखें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से, अ, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और ये सारी चीज़ें जो एनवायरनमेंट के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हैं ये डिस्कस किए गए हैं। तो यहाँ पे एक, अ, डिकम्पोजिशन वाले सेक्शन की बात की गई है। तो असल में डिकम्पोजिशन क्या है इसे समझाया गया है कि किस तरीके से जो डिकम्पोजर होते हैं ये ब्रेक डाउन कर देते हैं कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर को सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेज में, और यही प्रोसेस डिकम्पोजिशन कहलाती है। इसके बाद बताया गया है डेट्रिटिवोर्स के बारे में। तो ये जो डेट्रिटिवोर्स होते हैं, एग्जाम्पल में दिया गया अर्थवॉर्म, ये क्या करते हैं, डेट्रिटस, अ, डेट्रिटस को स्मॉल पार्टिकल में तोड़ देते हैं, राइट। तो अभी डेट्रिटस के बारे में हमने समझा कि जो, अ, कार्बनिक मैटर हैं उन्हें सिंपल, उन्हें simply complex carbonic, अ, कॉम्प्ल-, अ, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर को इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में तोड़ दिया जाता है, तो और फिर उसे जो तोड़ते हैं वो डेट्रिटिवोर्स कहलाते हैं। तो बहुत ही बेसिक सी बात थी ना। अब इन्हें ऑब्जर्व करिए तो अर्थवॉर्म तो डेफिनेटली होगा, जेलीफिश, जेलीफिश के बारे में आपने सुना होगा, ऑब्वियसली ये डेट्रिटिवोर्स तो नहीं है बिकॉज यहाँ तो हम अर्थवॉर्म, वुड लाइस इस तरीके के और, और इस तरीके के जीवों की बात करेंगे जो ऑर्गेनिक मैटर्स को सिंप्लीफाई करते हैं, तोड़ते हैं, तो इसमें तो जेलीफिश आएगा नहीं। अब देखते हैं ऑप्शन को, अगर आप जेलीफिश को एलिमिनेट करते हैं यहाँ से तो देखिए आपका आंसर निकल करके आ जाता है 1, 3 एंड 5। तो बेहद आसान सवाल है। इनफैक्ट बेसिक एनसीईआरटीज में भी कई बार डेट्री, डेट्रिटिवोर्स का जिक्र, डिकम्पोजर के बारे में, इन चीज़ों के बारे में बताया जाता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हिस्सा है अगर आप देखें तो, बिकॉज जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं इन्हें ब्रेक डाउन करना काफ़ी ज़रूरी होगा। तो अगर आप केवल जेलीफिश को ही एलिमिनेट करेंगे तो आंसर निकल करके आ जाएगा 1, 3 एंड 5। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक बार दोबारा देख लीजिए डेट्रिटिवोर्स के बारे में। तो ये हेट्रोट्रॉफिक एनिमल होते हैं जो कि डेड पार्टिकुलेट पर निर्भर करते हैं, उन्हें फीड करते हैं। इनमें क्रेब्स, स्नेल, अर्थवॉर्म ये चीज़ें आती हैं। तो अगर आपको बस बेसिक क्लैरिटी है तो काफ़ी आसानी से आप जेलीफिश और बड़े ऑर्गेनिज्म को एलिमिनेट कर देंगे।
दोस्तों केवल बायोलॉजी में ही नहीं, इनफैक्ट आप देखें तो केमिस्ट्री के भी कुछ टफ नेचर के क्वेश्चन एनसीईआरटी से आप सॉल्व कर सकते हैं। जैसे इस क्वेश्चन को देखिए, जनरली मैं रिसेंट वाले क्वेश्चंस ले रहा हूँ। Water can dissolve more substances than any other liquid because, यानी जो पानी है ये ज़्यादा घुलनशील होती है किसी भी अन्य सब्सटेंस के मुकाबले लिक्विड में अगर हम देखें तो। ऐसा क्यों होता है? क्या ये डाइपोलर है नेचर में इसलिए, ये हीट के गुड कंडक्टर हैं इस वजह से ऐसा डिजॉल्विंग नेचर देखने को मिलता है, हाई वैल्यू ऑफ स्पेसिफिक है, स्पेसिफिक हीट है इस कारण से, या हाइड्रोजन के ऑक्साइड होने के कारण ही केवल यहाँ पे वाटर डिजॉल्विंग नेचर के होते हैं। सो, ये जो क्वेश्चन है पर्टिकुलरली ये थोड़ा टफ नेचर का क्वेश्चन है। अगर आपका साइंस में बैकग्राउंड नहीं है तो थोड़े से कुछ टेक्निकल टर्म समझने में दिक्कतें आ सकती हैं, बट देखिए हम इसे कवर करते हैं। ये एलेवेंथ क्लास की केमिस्ट्री की एनसीईआरटी है, चैप्टर नाइन, चैप्टर का नाम है हाइड्रोजन। यहाँ पे कई सारी बातें वाटर के बारे में बताई गई हैं, वाटर के मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर के बारे में बताई गई हैं, और वाटर क्यों ज़्यादा घुलनशील है, किस तरीके से सॉल्वेंट है, इसके पीछे के रीज़न को बहुत डिटेल में डिस्कस किया गया है। इनफैक्ट अगर आप देखें तो जो लास्ट के पेजेस में समरी होती हैं केवल वहाँ से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। हालांकि चैप्टर में तो ऑब्वियसली काफ़ी डिटेल्ड डिस्कशन है, तो समरी में अगर आप देखें the water molecule is highly polar due to its bend structure, और इस कारण से क्या होता है आप पढ़ सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छा सॉल्वेंट है, राइट। तो यही रीज़न है कि एनसीईआरटी के जो बॉक्सेज हैं, जो साइड में जो समरीज होती हैं चैप्टर के एंड में, ये सारी चीज़ें भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। अगर आप अलेवेंथ, अलेवेंथ क्लास के साइंस के बुक्स के कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर की समरीज भी कवर कर लेंगे तो ऐसे डायरेक्ट सवाल आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम में। तो गुड कंडक्टर से कोई लेना देना नहीं, high value of specific heat, specific heat वाली जो बात है ये बिल्कुल अलग है। हाइड्रोजन के ऑक्साइड से भी कोई मतलब नहीं है। डाइपोलर नेचर का होता है, इसका क्या मतलब है इसे मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। देखिए ये ऑक्सीजन है और इसके साथ हाइड्रोजन के बॉन्ड्स हैं। अगर ऑक्सीजन की हम बात करें तो ये इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है। इलेक्ट्रोनिगेटिव होने का मतलब ये है कि इनमें जो चार्ज है ये पार्शियल निगेटिव है। तो यही रीज़न है कि ऑक्सीजन जो है ये हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स को अट्रैक्ट कर रहा है। इस कारण से ये आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंपली कि ये नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज का कॉम्बिनेशन बन रहा है जो कि डाइपोलर कहलाता है। तो इस वजह से ये डाइपोलर नेचर के होते हैं। इसे हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे साइंस के लेक्चर्स में। फिलहाल आप ये समझिए कि एनसीईआरटी से ये क्वेश्चन डायरेक्टली सॉल्वेबल थे। दोस्तों ना इस क्वेश्चन को देखिए, ये भी अगेन काफ़ी टफ क्वेश्चन लग रहा है। ये Civil Services का क्वेश्चन है, इसे भी हम लोग एनसीईआरटी से इजीली सॉल्व करेंगे। सोपेपॉड्स, साइनोबैक्टीरिया, डायटम्स और फोरेमिनिफेरा। आपको आपसे ये पूछा जा रहा है कि कौन-कौन से प्राइमरी प्रोड्यूसर हैं ओशन की अगर हम बात करें, ओशन के अंदर फूड चेन में, तो प्राइमरी प्रोड्यूसर क्या होते हैं? आ, वो प्रोड्यूसर जो कि जनरली हायर ऑर्गेनिज्म के भोजन बनते हैं।
और यहाँ पे अगर हम ऑप्शन देखें तो one and two, two and three, three and four या फिर वन एंड फोर। सोर्स अभी हम देखेंगे क्लास इलेवेंथ बायोलॉजी से। सो ये क्लास इलेवेंथ NCERT biology का चैप्टर टू है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। अगर आप इस चैप्टर में देखें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी डिटेल में बताया गया है you bacteria के बारे में, और इसी तरीके से देखिए डाई एटम के बारे में भी बताया गया है। सो क्राइसोफाइट्स के बारे में जब डिस्कस किया गया तब बताया जा रहा है कि जो डाई एटम्स हैं ये चीफ प्रोड्यूसर हैं ओशंस में, तो ऑब्वियसली फिर ये प्राइमरी प्रोड्यूसर हुए, क्योंकि चीफ प्रोड्यूसर का मतलब ही होता है प्राइमरी प्रोड्यूसर। तो यहाँ से आप कह सकते हैं डायरेक्टली बता दिया गया है कि डाई एटम प्राइमरी प्रोड्यूसर होते हैं। तो इसका मतलब डाई एटम्स डेफिनेटली हमारे आंसर में आएगा। और यहाँ पे अगर हम थ्री को रखें तो दो ऑप्शन काफ़ी आसानी से एलिमिनेट हो जाते हैं। नाउ बस आपको टू और फोर के बीच चेक करना है। इसी तरीके से यहाँ पे साइनोबैक्टीरिया जिसे ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं, इनमें बताया गया है कि इनमें क्लोरोफिल होता है, ग्रीन प्लांट के तरह ही होते हैं और ऑटोट्रॉफ होते हैं यानी स्वपोषी होते हैं। और अगेन ये एल्गी हैं तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि ये भी काफ़ी प्रमुख प्रोड्यूसर हैं, प्राइमरी प्रोड्यूसर हैं फूड चेन के अंदर। नाउ केवल आप टू को इंक्लूड करेंगे आंसर में, थर्ड तो हमारे आंसर में था ही, और इस तरीके से बहुत ईजिली हम अपने आंसर तक पहुंच जाएंगे जो कि करेक्ट आंसर है two and three only. So दोस्तों ये है वो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स जिन्हें कवर करके आप मेटा नॉलेज क्रिएट कर सकते हैं और ये एग्जाम में आपको काफ़ी ज़्यादा डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हेल्प करने वाले हैं। और इस वीडियो का, इस वीडियो को एंड तक देखने का रिवॉर्ड ये है कि ये सारे जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं इन्हें हमने ऐप में अंडर साइंस सब्जेक्ट सेक्शन में ऐड कर दिया है, जिसका लिंक पिन्ड कमेंट में दिया गया है। नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू एनालिसिस के साथ मिलते हैं, तब तक keep doing focus study. Thank you.